तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ट्वेल्थ Physics का उर्दू मीडियम का chapter number first rotational dynamics. तो Rotational Dynamics ये चैप्टर हम स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ बातें बता दूं। बच्चों यहाँ पर मैं आप लोगों को Maths के, Physics के और इंग्लिश के यहाँ पर जो तीनों भी आपको सब्जेक्ट के लेक्चर्स मिलेंगे। तो ये जो चैनल मैंने स्पेशली क्रिएट किए हैं, अब यहाँ पर आप लोगों को जैसे मैंने बताया हूँ कि अभी हम जो स्टार्ट करने वाले हैं ट्वेल्थ Physics Urdu Medium का स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम जो चैप्टर फर्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं Rotational Dynamics. तो Rotational Dynamics ये जो चैप्टर है बच्चों आपको न्यू सिलेबस में, न्यू सिलेबस में ये आपका यहाँ पर Rotational Dynamics नाम दिया गया है। जबकि ये जो पहला सिलेबस था आपका, ओल्ड सिलेबस था, उसमें ये सारी चीजें आपको इस तरीके से आती थी, जैसे वहां पर ये दायरवी हरकत आपका एक चैप्टर था। और यहाँ पर नया जो Rotational Dynamics है इसमें नया अपने को कुछ नहीं पढ़ना है, सब कुछ पुराना ही रहेगा। बस फर्क इतना है कि Rotational Dynamics जो है ये दायरवी हरकत और गर्दिशी हरकत इन दोनों चैप्टर को मर्ज करके मिलाकर एक नया चैप्टर बना दिया है जिसको हम Rotational Dynamics कह रहे हैं। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टडी करने वाले हैं इसके अंदर दायरवी हरकत, ठीक है बच्चों। तो हम स्टडी करेंगे पहले दायरवी हरकत क्या है ये सीखेंगे, इसके बाद गर्दिशी हरकत क्या है फिर हम ये देखेंगे। तो एक बार फिर से आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर मैं जो जो आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो जो बता रहा हूँ, वो सारी चीज़ों के आपको नोट्स बनाना है, सिस्टमेटिक लिखना है अपने पास में। और आप लोगों को मैं बता, तो बच्चों पहला जो सवाल है हमारे सामने वो है, पहले हमें देखेंगे दायरवी हरकत। जब हम स्टार्ट करने वाले हैं, सबसे पहला टॉपिक जो अपना आज का है वो है दायरवी हरकत। और सवाल है दायरवी हरकत किसे कहते हैं। अब यहाँ पर ये पहला टॉपिक है अपना, और दायरवी हरकत के बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर दायरवी हरकत किसे कहते हैं मैं आपको बता दूं। देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट है, जैसे ये पेन है, इस पेन को अगर आप क्या करोगे, इसको एक धागे से बांधकर धागे से बांधकर इसको घुमाओगे, तो घुमाने के बाद हम देख सकते हैं कि ये क्या करेंगे, एक दायरा बना देगा। तो ये क्या करने शुरू कर देगा, इस तरीके से गोल घूमना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो पेन जो है इस तरीके से गोल घूमेगा। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, पेन ले लेते हैं, एक पत्थर ले लेते हैं। हमने एक पत्थर लिया, पत्थर को धागे से बांधा, धागे से बांधकर उसको घुमाना शुरू कर दिया। तो घुमाना शुरू करने के बाद हम देख सकते हैं कि ये पत्थर, ये जो भी पत्थर है जिसका मास, जिसको हम उर्दू में कहते हैं कमियत, तो ये क्या होगा, घूमना शुरू कर दे रहा है। जो धागा है इसका, वो धागे को हमने यहाँ पर ले लिया है। तो पत्थर का यहाँ पर देखोगे आप तो ये दायरे का जो मरकज है उसको हमने ओ से जाहिर कर दिया है, और ये जो धागा है, धागे की लंबाई को हमने आर से जाहिर कर दिया है, ठीक है। तो ये इस तरीके का जब भी कोई हरकत होती हुई अपने को दिखाई देती है, उस हरकत को हम कहते हैं दायरवी हरकत, ठीक है। यहाँ पर एक बार फिर से बता दूं आपको, दायरवी हरकत किसे कहते हैं। जब कभी कोई भी जिस्म किसी दायरे के मुहित पर घूमता है। ठीक है, यहाँ पर हरकत किस तरीके से चल रही है, यहाँ पर जो पत्थर है, ये जो दायरा है, आप देखोगे इसका ये जो सरकम, ये बाउंड्री जो आप देख रहे हैं, इसको कहते हैं मुहित, दायरे का मुहित। अब देखोगे आप कि ये जो पत्थर है इस दायरे के मुहित पर क्या हो रहा है, घूम रहा है। तो जब ये घूमेगा तो हम कह सकते हैं कि ये जो हरकत है इस पत्थर की, उस पत्थर की हरकत को कहेंगे हम दायरवी हरकत। ठीक है, तो दायरवी हरकत क्या होगी, ऐसी हरकत जिसमें जिस्म दायरे के मुहित पर घूमता है, दायरे के मुहित पर हरकत करता है, ऐसी हरकत को हम कहते हैं दायरवी हरकत। और दायरवी हरकत के जो मिसालें हैं, अब इसकी मिसाल कौन सी कौन सी लेंगे, तो मिसाल बहुत सारी है जो आपको पता है। जैसे फॉर एग्जांपल जो चांद हो, चांद ज़मीन के चारों तरफ जो हरकत करता है वह कैसी हरकत होती है, चांद जो ज़मीन के चारों तरफ हरकत करता है वो दायरवी हरकत है। इसी तरह जो आ, सूरज के अतराफ ज़मीन जो ज़मीन जो हरकत कर रही है वो भी कैसी हरकत है, उसकी दायरवी हरकत है। इसी तरह ये मरकज़ के अतराफ इलेक्ट्रॉन जो गर्दिश करते हैं, गर्दिश करते हैं चारों तरफ उसकी हरकत करते हैं, वो भी हरकत क्या होती है, दायरवी हरकत होती है। तो ये उसकी कुछ एग्जाम्पल्स है, मिसालें हैं। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि दायरवी हरकत के अंदर क्या क्या दिखाई दे सकता है अपने को। देखिए यहाँ पर अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो ये दायरवी हरकत के अंदर मेन चीज़ें क्या है, दायरवी हरकत स्टार्ट कहाँ से हो रही है। देखो यहाँ पर ये इसका मरकज़ा, धागा यहाँ से घूम रहा है, धागा ये पत्थर जो है इस तरीके से घूम रहा है, तो इसकी जो सिमत हम लेंगे, सिमत किधर हो रही है इसकी, तो यहाँ पर ये सिमत जो है इस धागे की इधर है। ठीक है, तो इसको हमने इस सिमत में ले लिया है, यानी इसका जो अब ये देखेंगे तो ये क्या है, तो इसका निस्फ कुत्र है, तो निस्फ कुत्र ये हो गया। अब निस्फ कुत्र की सिमत जो है इधर है। अब हम बात करते हैं इस निस्फ कुत्री की तारीफ के बारे में। अब यहाँ पर हम इसकी तारीफ देखेंगे, तो तारीफ क्या है उसके लिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिखता हूँ। बच्चों एक बार फिर से आपको बता दूं यहाँ पर कि जो यहाँ पर, तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है अपना, जिसमें पूछा गया है निस्फ कुत्री सिमती मिकदार की तारीफ बयान कीजिए। अब निस्फ कुत्री सिमती मिकदार कहते किसे है, यहाँ पर हम एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं, एक पत्थर ले लेते हैं जो एक दायरे दायरे के ऊपर घूम रहा है और इस तरीके की हरकत कर रहा है। ठीक है, मान लेते हैं कि ये जो यहाँ पर एक पत्थर ले लिया हमने, पत्थर का जो वजन है, इसकी जो कमियत है, कमियत को हम किससे जाहिर करेंगे, स्मॉल एम से। पत्थर का जो ये पत्थर घूम रहा है इस तरीके से घूम रहा है। अब यहाँ पर जो दायरे का जो मरकज़ा है उसको हमने ओ से जाहिर कर दिया है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये इसका निस्फ कुत्र किधर होगा। ठीक है, तो ये हरकत जो हो रही है दायरवी हरकत है, जैसे कि आप देख रहे हो। अब मान लेते हैं कि ये जो मरकज से ये पत्थर का जो फासला है वो कितना है, तो हम उसको ऐसे एक लाइन मैंने यहाँ पर बना दिया हूँ। ठीक है, हमने क्या किया है, इसको ऐसे मिला दिया है। अब मिलाने के बाद हमने इसको नाम क्या दिया है, अब देखिए आपको पता होगा दायरे के बारे में, आपको ये सारी चीजें पता होंगी। दायरा जो होता है उसके अंदर ये वाली जो लाइन होती है जो मरकज से और ये जो बाउंड्री को मिलाती है उसको हम कहते हैं उर्दू में निस्फ कुत्र। अब निस्फ कुत्र की जो हम जाहिर करते हैं किससे जाहिर करते हैं, आर से। अब यहाँ पर इसकी जो सिमत होंगी ना, सिमत कैसे होंगी, सिमत हमेशा यहाँ से शुरुआत होती है और खत्म यहाँ पर हो रहा है, इसलिए हम इसकी सिमत ऐसे बनाते हैं।
इसकी सिमत है, सिमत है मतलब ये डायरेक्शन बताई गई है, ये जो एरो दिखाई दे रहा है आपको, इससे कह रहे हैं सिमत। अब इसीलिए इसकी सिमत होने की वजह से ही इसको हम क्या कह रहे हैं, इस मिकदार को, ठीक है, मिकदार है, इसको हम गिन सकते हैं। तो जो चीज को हम गिन सकते हैं उसे हम कहते हैं तबई मिकदार Physics के अंदर। यानी Physics के अंदर जो जो चीजों को हम गिन सकते हैं, नाप सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, उसे हम कहते हैं तबई मिकदार। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, अगर आपने स्केल रखे तो इसको गिन सकते हैं आप, ये तबई मिकदार है। क्यों? अब देखो उसके बाद में इसकी सिमत भी है, तो सिमत होने के वजह से ही हम इसको क्या कह रहे हैं, सिमत मिकदार कह रहे हैं, ठीक है, सिमत मिकदार जिसकी सिमत होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बेसिक आइडिया दे देता हूँ सिमती मिकदार और गैर सिमती मिकदार का, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ सिमती मिकदार क्या है। सिमती मिकदार यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, सिमती मिकदार है और दूसरा होता है गैर सिमती मिकदार। अब ये सिमती मिकदार क्या है और गैर सिमती मिकदार क्या है, ये सारी चीजें हम अच्छे से दो तीन एग्जाम्पल के साथ में समझ लेते हैं। बच्चों सिमती मिकदार क्या है, सबसे पहले सिमती मिकदार Physics के अंदर ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज को कहते हैं हम, तबई मिकदारों को कहते हैं जिसके पास में दो चीजें होती हैं, एक होता है उसकी सिमत और एक होता है उसकी कीमत, कद्र, ठीक है। जिसके पास दो चीजें होती हैं, एक उसकी सिमत और दूसरी उसकी कीमत, तो उसको हम कहते हैं सिमती मिकदार। और ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिसके पास सिर्फ उसकी कीमत होती है उसको हम कहते हैं, उसे हम कहते हैं गैर सिमती मिकदार। सिमती मिकदार की एग्जांपल क्या है, मिसालें इसकी अगर बात की जाए तो रफ्तार होती है। रफ्तार अगर आप किसी गाड़ी, आपके सामने से कोई बाइक चले गई ऐसे तीस की स्पीड से या फिर चालीस की स्पीड से, तो आप बोल सकते हो कि हमारे सामने से इस डायरेक्शन में एक बाइक गई है जिसकी स्पीड चालीस थी, इसलिए वो सिमती मिकदार होगी कि उसके पास दो चीजें हैं, एक तो डायरेक्शन सिमत इधर गई है और दूसरा चालीस बोले तो एक रफ कीमत है उसकी, जिसको हम कद्र कहते हैं, कीमत। तो ये चीजें होने के बाद इसे बोलेंगे हम सिमती मिकदार। तो यहाँ पर इसकी एग्जाम्पल जो लिखूंगा मैं क्या है, रफ्तार। उसके बाद में हम बात करते हैं गैर सिमती मिकदार कौन सी है। तो ऐसी सिमती मिकदार जिसके पास में सिर्फ उसकी कीमत हो, कि इसकी एग्जाम्पल क्या है, तो वक्त है। अगर जब भी हम किसी को टाइम बताते हैं तो टाइम कैसे बताते हैं हम लोग, टाइम हम उसको बताते हैं कि अभी दस बजे है, आठ बजे है, तो सिर्फ एक कीमत बताते हैं, नंबर बताते हैं, हम कोई डायरेक्शन की बात नहीं करते। तो ऐसे केस में हम उसे कहते हैं गैर सिमती मिकदार। और इसकी एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ यहाँ पर वक्त, जिसको हम कहते हैं टाइम। तो ये सारी चीजें हैं। अब यहाँ पर देखो, अगर मैं आपको पूछूं कि बताइए ये जो निस्फ कुत्र है क्या ये सिमती मिकदार है या फिर गैर सिमती मिकदार है, तो जवाब होगा सिमती मिकदार, क्योंकि इसकी सिमत है इस तरफ और इसकी कीमत भी हम निकाल सकते हैं। अगर स्केल आपने रखा है यहाँ पर तो स्केल से इसकी कीमत भी पता चल जाएगी। तो ये हो गया सिमती मिकदार। तो देखिए इसके अंदर इसकी तारीफ क्या बनेगी, तारीफ इसकी सिंपल सिंपल होगी, ऐसी सिमती मिकदार जिसकी कद्र दायरे के निस्फ कुत्र के मसावी हो, ठीक है। ऐसी सिमती मिकदार जिसकी कद्र आपको लिखना है तो आप लिख भी सकते हैं, आपको नोट्स मिल जाएंगे, लेकिन आने वाले जो लेक्चर्स रहेंगे हमारे लाइव लेक्चर्स में उसको आपको नोट डिटेक्ट करूंगा, वो नोट्स आपको अच्छे से प्रॉपर लिखना है। मैं आपको टाइम दूंगा, ठीक है, लिखने के लिए आपको टाइम दूंगा। अभी ये हमारा रिकॉर्डेड सेशन है इसलिए मैं आपको यहाँ पर डिटेक्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आने वाले जो अपने लाइव लेक्चर्स रहेंगे उसमें आपको मैं डिटेक्ट करूंगा ये सारी चीज़ें, आपको प्रॉपर नोट्स बनाना है और उसको सिस्टमेटिक लिखना है। तो इसकी एग्जाम्पल, इसकी तारीफ क्या होती है सिमती मिकदार की, गैर सिमती मिकदार की, सॉरी निस्फ कुतरी सिमती मिकदार की तारीफ क्या होती है मैं आपको बता देता हूँ। ऐसी सिमती, अभी देखिए मैंने अपने नोट्स बना रखा हूँ इसलिए मैं नोट्स में से आपको इसकी तारीफ क्या है ये बता रहा हूँ। ऐसी सिमती मिकदार जिसकी कद्र दायरे के निस्फ कुत्र के मसावी हो और सिर्फ सिमत मरकज के मुहित की जानिब हो, इसे हम सिमती निस्फ कुतरी सिमती मिकदार कहते हैं। तो आप इस बात का बिल्कुल फिक्र ना करें, आपको नोट्स मिल जाएंगी आने वाले लेक्चर्स में। जब हमारे लाइव लेक्चर्स हम शुरू कर देंगे इसके, तो उसके अंदर, क्योंकि अभी कॉलेज बंद है, कॉलेज शुरू हो जाता है जैसे हम उसी दिन से लाइव लेक्चर्स में शुरू कर दूंगा इसके, तो आप रोज़ लेक्चर्स अटेंड करो, आपको नोट्स मिलेंगी, आपको सारी चीज़ें मैं यहाँ पर डिटेक्ट करवा कर भी दे दूंगा। तो यहाँ पर ये हो गया अपना पहला टॉपिक, निस्फ कुतरी सिमती मिकदार किसे कहते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ये वाली लाइन, इसे हम कहते हैं निस्फ कुतरी सिमती मिकदार, क्योंकि इसके पास में सिमत भी है और इसकी कीमत भी है। तो ये हो गया इसका जवाब। तो बच्चों इसके बाद हम जो चीज़ें अपने को सीखना है, तो मैं यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें जो हम देख रहे हैं डिटेल में सीखेंगे, एक एक चीज़ को समझेंगे और एक एक चीज़ को यहाँ पर समझेंगे और अच्छे से उसके अपने पास में नोट्स भी बनाएंगे। तो आप लोगों को मैं यहाँ पर फिर से बता दूं, जो बच्चे हैं इसके ऊपर जुड़े हुए नहीं हैं, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जिनको इस बारे में पता नहीं है, तो आप उन लोगों को बोलिए चैनल के ऊपर जुड़ जाए, चैनल के ऊपर हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये सारी चीज़ों को अच्छे से समझेंगे, इसके बाद आने वाले लेक्चर्स में हम इसको सीखेंगे। तो स्टडी करते रहिए, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।